इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे 5PAISA CAPITAL के बारे में, जिसने कि क्वार्टर टू के नंबर्स को पब्लिश कर दिया। तो बीओडी के आउटकम की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर टू को लेकर अनाउंसमेंट हुई है along with the limited review reports. इसके अलावा अंदर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं है। तो डिविडेंड, बोनस या फिर स्प्लिट से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ अभी तक नहीं आई है। तो चलिए देखते हैं 5PAISA CAPITAL लिमिटेड के जो इस बार के नंबर्स हैं वो हमें कैसे देखने को मिल रहे हैं। तो डिटेल्स आपके सामने और सारे फिगर लैक्स में है, हम लोग डिस्कस करेंगे इन करोड़ में। क्वार्टर टू की अर्निंग्स है वन की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर टू का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो आप प्लीज़ इस चैनल को भी सपोर्ट कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके। तो सीधा बात करते हैं कंपनी की टोटल इनकम की, और किसी भी ब्रोकर ने अपना मार्केट एस्टिमेट इस कंपनी पे नहीं दिया था, ना ही आपको कहीं देखने को मिलेगा। टोटल इनकम जो कि रिवेन्यू और अदर इनकम को ऐड करके आती है, और ईयरली इनकम 96 करोड़ से 100 करोड़ पे आ गई और क्वार्टरली 102 करोड़ से कम होकर 100 पे आ गई। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो इनकम डाउन है, बट ईयरली बेसिस पे 4 करोड़ के अप्रॉक्स की ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। देन अगर एक्सपेंसेस की बात करें जो कि होते कंपनी के खर्चे, तो 72 करोड़ से 71 पे आ गए ईयरली और 75 से 71 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो इस बार एक्सपेंसेस आपको दोनों ही जगह कम देखने को मिलेंगे, क्वार्टर और ईयरली, जो कि काफ़ी अच्छा प्लस पॉइंट है। देन सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस की बात, सॉरी प्रॉफिट की बात करते हैं। आफ्टर ऑल दी एडजस्टमेंट जो कि लास्ट ईयर क्वार्टर टू में 19 करोड़ के प्रॉफिट थे वो इस बार 21 पे आ गए, और क्वार्टर वन में 20 करोड़ के प्रॉफिट थे वो इस बार 21 पे आ गए। तो इस बार प्रॉफिट दोनों ही जगह ग्रो किए हैं as compare to the previous board quarters. Same reflection EPS में 6.21 से 7.02 पे आ गया ईयरली, और क्वार्टरली 6.43 से 7.02 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो जिस तरीके से प्रॉफिट ग्रो की है सेम ईपीएस में भी तेजी देखने को मिल रही। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं, मार्केट का भी एक पॉजिटिव रिएक्शन हो सकता है इस पे। तो आपके पास 5PAISA CAPITAL के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।